Hey guys, welcome back to OptinX Crypto Daily. बात करेंगे आज ENA के बारे में। ENA की वीडियो सुबह मैं डाल चुका हूँ, लेकिन ये वीडियो दोबारा डाल रहा हूँ क्योंकि उस वाली वीडियो में ऑडियो साफ़ नहीं आई थी, बहुत से लोगों की कंप्लेन थी और मैंने खुद भी देखा था कि यार ऑडियो उतनी क्लियर नहीं थी, तो मैं वीडियो दोबारा से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। I hope आप लोगों को एफर्ट पसंद आएगा और आप लोग वीडियो को लाइक करना। इस वीडियो पे एड्स नहीं ऑन है तो कोई भी यूट्यूब अर्निंग नहीं है। मैं वीडियो में एड्स इसीलिए चान के ज़्यादातर वीडियो में ऑफ रखूँगा ताकि आप लोगों को कोई भी दिक्कत ना हो, डायरेक्टली आप वीडियो देख सको और Telegram ज्वाइन करो जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है हमारा। मेरा सिर्फ मकसद ये है आजकल कि मैं अपने Telegram को ग्रो कर सकूँ, आप लोग के साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोग उस जर्नी पे जुड़ें, क्योंकि Telegram पे हर चीज़ देना, चार्ट भेजना, वॉइस मैसेज भेजना, सब कुछ का ऑप्शन होता है। वेयर एज यूट्यूब पे क्या कर सकता हूँ, मुझे हर चीज़ अपडेट के लिए आपको सिर्फ वीडियो बना के देनी पड़ती है, जिस जो, जो कि टाइम कंज्यूमिंग होती है, तो उसमें बहुत फास्ट फास्ट अपडेट मैं आपको नहीं दे सकता। अगर कोई कॉल होगी तो मैं आपको नहीं दे सकता, इसलिए रिक्वेस्ट है कि Telegram ज्वाइन कर लिए। मैंने पिछले दिनों में काफ़ी ज़्यादा कॉल्स वहाँ पर दी हैं, कुछ चली हैं कुछ नहीं भी चली हैं, लेकिन मेन मेन जो कॉल है बीटीसी और इथेरियम की वो अभी भी इंटैक्ट है। जो लॉजिक बताया कि इथेरियम आएगा, इथेरियम उठेगा, सब कुछ मैं बता रहा हूँ। मैं वही बंदा हूँ जहाँ मैंने आपको बीस पच्चीस हज़ार डॉलर पे भी बिटकॉइन का बताया था कि बिटकॉइन भागेगा, वहाँ लॉन्ग कराया था थर्टी एट थाउजेंड डॉलर्स पे भी बिटकॉइन लॉन्ग कराया था। अगर आप लोग को भरोसा है तो प्लीज़ मेक श्योर करिए कि आप नीचे कमेंट करिए, इस वीडियो को सपोर्ट करिए। Let's go into the video. ENA की बात करने से पहले हम बात करेंगे इथेरियम स्लैश बिटकॉइन के पेयर की, because that is very crucial in determining the path of ENA, where it will go in next. तो सबसे पहले अगर हम देखें तो ENA में, ENA नहीं सॉरी ETH बीटा में अगर हम देखें तो इथेरियम जो है पहले तो यहाँ पर ब्लीड करा, फिर उसके बाद हाई बना के नीचे गिरने लगा। ये बात है दो हज़ार बाईस की, साल दो हज़ार बाईस की, उसके बाद से डायरेक्टली गिर रहा है। गिरने के बाद यहाँ बाउंस दिया, ये एक एरिया ऑफ सपोर्ट था जहाँ विक बनी थी, यहाँ से बाउंस तो अच्छा दिया लेकिन इसको तोड़ दिया। तोड़ने के बाद एक सिंगल कैंडल यानी वीकली कैंडल खा जाती है पूरे इस मूवमेंट को। अब आपको पता है क्या यहाँ पर क्या हुआ है, अब आप जानते हो कि इसको हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं इसे deviation, and this deviation is something बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये डिविएशन, ये डिविएशन, डिविएशन हो गई, रिटेस्ट भी हो रहा है। अगर यहाँ से, जो कि मूड लग रहा है इसका, यहाँ से बाउंस मारेगा ना तो बहुत तगड़ा हमें रैली ऑल्ट कॉइन की देखने को मिलेगी। और अगर इतना भी दोबारा जाता है मेरे ख्याल से बहुत अच्छी रैली आने वाली है, ठीक है, क्योंकि दिस इज समथिंग कि यहाँ से हम पचास छप्पन परसेंट की बात कर रहे हैं, जो कि इथेरियम आउट परफॉर्म करे बिटकॉइन को, यानी इथेरियम पचास छप्पन परसेंट ज़्यादा रिटर्न ला के दे बिटकॉइन से ज़्यादा। दैट इज समथिंग जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला आने वाले दिनों में। और आपको देखने, देख के लग रहा होगा क्यों इथेरियम पिछले दिनों में स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि इसने एक सपोर्ट हाल ही में जो तोड़ा था उसको रिक्लेम किया हुआ है, इसलिए इथेरियम स्ट्रॉन्ग लग रहा है बिट, बी, जो हमारा बिटकॉइन है उससे। अच्छा, इसी चक्कर में मैं आप लोग को एक और चीज़ दिखा दूँ, बस ए एन ए पे आ गए, बस थोड़ी देर रुकिए, ठीक है। ये मैं आपको चार्ट बता रहा था, मैंने इथेरियम का बनाया था, बहुत पहले चार्ट बनाया था, आज भी इंटैक्ट है। अट्ठाईस सौ उनतीस सौ पे आपको बाइंग कराई थी भाई ने, आपको दोबारा से बोला था कि जो टारगेट है वो फोर्टी नाइन हंड्रेड डॉलर्स का है, फाइव थाउजेंड डॉलर का रहने वाला है। इसको हम थोड़ा सा छोटा सा कर देंगे, थ्री डेज़ में कर देंगे, बिकॉज इंपॉर्टेंट है भाई, समझना ज़रूर इंपॉर्टेंट है। यहाँ आप दूसरी ट्रेड एक और खोल सकते हो, बहुत अच्छी ट्रेड चलेगी, इसको आप लेकर रखो। मैक्स टू मैक्स अगर आपको डाउनफॉल मिलता है इसके निचले हिस्से पे, यानी थर्टी टू हंड्रेड तक मिल सकता है, और आपको वहाँ पे लॉन्ग क्रिएट करनी है ताकि इथेरियम जो है भागेगा। इसके बाद अब हम आते हैं डायरेक्टली ई एन ए के ऊपर, ठीक है। ये हमारा ई एन ए का चार्ट है, इसमें ज़्यादा कुछ सीखने को है नहीं क्योंकि ये पूरी तरह से इन्फ्लुएंस रहता है किससे, इथेरियम से, इसलिए मैंने आपको पहले वो कहानी समझाई। अब इसके बाद अगर मैं बात करूँ स्पॉट ऑन चेन में कि क्या हो रहा है, तो हमें यहाँ पता चलता है कि एक वेल वॉलेट है जिसने पहले भी ई एन ए को बाय किया था 80 सेंट्स पे, 90 सेंट्स पे, वो यहाँ पर 10 मिलियन ई एन ए फिर से निकाल चुका है, यानी 7 मिलियन डॉलर की फिर से बाइंग करी है। उसके बाद अगर बात करें तो यहाँ पर आप देखोगे कि उस बंदे ने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कितने ई एन ए बाय किए, 40 मिलियन डॉलर के ई एन ए बाय किए हैं अब तक, और उसमें यहाँ पर लॉस खा के बैठा है और 35 मिलियन उसका मनी हो गया है, तीन मिलियन, अ, सा-, चार मिलियन का उसका लॉस है, ठीक है। लेकिन एक चीज़ जो समझनी है वो क्या है कि भाई ये 40 मिलियन डॉलर है, ठीक है, कोई भी आदमी ऐसे ही नहीं डाल देता 40 मिलियन डॉलर अनलेस उनके पास बहुत सॉलिड अल्फा हो। तो वेल्स जो हैं वो इसको एक्यूमुलेट कर रहे हैं। 7 ट्रांजैक्शन हुए हैं सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस से, जहां पर आप देखोगे ई एन ए को एक्यूमुलेट किया जाता रहा है, चाहे वो एक डॉलर के नीचे जब भी आया इस वेल ने बाय किया। पहले तो इसने 76 सेंट पे भी निकाला था, इसका एवरेज जो है 76 सेंट हुआ है, सॉरी, ठीक है। और हाँ, इसका एवरेज जो चल रहा है वो 76 सेंट्स का है। इसका एवरेज अगर 76 है, ये अपने एवरेज से बहुत नीचे है, तो आपको तो 59 सेंट्स पे ये नहीं मिल रहा है, तो वो तो अलग ही बात है। अब वो आपकी मर्जी, आपको लेना है कि नहीं, वो मेरी मर्जी नहीं। अब देखो रिक्लेम की बात करते हैं तो रिक्लेम की बात कैसे होगी कि अगर ये सपोर्ट दोबारा से रिक्लेम होगा तो हमें रैली मिलेगी मिनिमम 83 सेंट्स की, वहाँ पे स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन हमें वी पी आर का देखने को मिलता है। उसके बाद हमें जानते हो क्या होगा, ये नीचे आएगा, यहाँ कहीं पे सपोर्ट लेगा 72 75, उसके बाद हमें रैली 1.2 1.8, अ, तक दिख सकती है। लेकिन मैं यहाँ पर मोटे-मोटे बड़े टाइम फ्रेम की बात करने आया हूँ, छोटी-मोटी बात तो मैं करूँगा नहीं, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं पहले क्या ज़रूरी है ई एन ए में, पहले इंपॉर्टेंट हमारे पास देखना ज़रूरी, पहले तो आर एस आई बता देता हूँ, एक और चीज़ बची है स्टोकास्टिक आर एस आई और ये वाला। तो जब हम इसके डेली के स्टोकास्टिक और इसको देखें तो हमें आर एस आई ओवरसोल्ड, इसमें भी आर एस आई जो है वो स्टोकास्टिक और आर एस आई ओवरसोल्ड दिखता है, ठीक है, दोनों में ओवरसोल्ड दिखता है। तो अब हमारे पास ऑप्शंस क्या है कि कहीं ना कहीं इसका लाइकली बॉटम बनने वाला है, अगर ये नहीं होता तो थोड़ा और नीचे आके हो सकता है बने, लेकिन बनेगा, ठीक है। अब हमारे पास लॉन्ग के क्या अपॉर्चुनिटी है, लॉन्ग की सबसे अच्छी अपॉर्चुनिटी तब होगी जब ये दोबारा 65 सेंट के ऊपर आएगा, यानी 65 सेंट्स को रिक्लेम करे जल्द से जल्द, तो आप इसमें बाइंग लॉन्ग जो भी करना है कर सकते हो, और मिनिमम टारगेट आपको 83 सेंट्स तक का मिलेगा, यानी वो आपको मिनिमम आपको यहाँ से यहाँ तक का अगर रिटर्न मिलता है तो 30% मिलेगा, उसका टॉप अगर देखें तो 40% और ये वाला हाई तो 55%। ये अश्योर्ड रिटर्न्स होते हैं। इसका रिक्लेम हो गया तो ट्रेड बनेगी जिसमें आपको 40 से 50% मिलके ही मिलके जाएगा। अब बात करते हैं बहुत ही लॉन्ग टर्म टाइम के कि इसका क्या प्रोजेक्शन है। अब अगर हम बुल रन में बात करें तो उससे पहले मैं आपको कुछ फंडामेंटल दिखाना चाहता हूँ, ठीक है।
फंडामेंटल में एक कुछ चीज़ें हैं जो बतानी है। पहले तो तीन बिलियन का टीवीएल हो गया है ENA का, यानी उसमें जो usde है ना उसके अंदर जो एसेट्स कोलेटरल जो लगे हुए हैं पूरे तरह से वो तीन बिलियन से ज़्यादा है टोटल वैल्यू लॉक्ड, ठीक है। और उसके बाद इथेरियम का सीजन टू एयर ड्रॉप भी आना है, सीजन टू एयर ड्रॉप, और उसके लिए उन्होंने ये भी बोला है कि आप पचास परसेंट से ज़्यादा जितने आपको ENA मिले थे एयर ड्रॉप में उसको रीस्टेक करो तब जाके आपको मिलेगा। तो ये कम्युनिटी को दे रहे हैं। इसके बावजूद इन्होंने ये भी बोला कि जो टीम है वो अपने पास कोई भी टोकन नहीं रखने वाली, ये क्लियर किया है, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें स्टार्टिंग जून सत्रह ENA airdrop users will be required to lock a minimum of fifty percent of claimable token. जितने भी एयर ड्रॉप आए थे उनका पचास परसेंट लॉक कर दीजिए। Failure to do so results in forfeiting, ठीक है। Team did clearly state no tokens will be retain by the team, foundation और इन्वेस्टर। इनके पास कोई भी टोकन नहीं रहेगा, ये क्लियरली बोला गया है। True intention is to distribute these tokens back to users align with the long term vision of Ethena. जितने भी लॉन्ग टर्म इससे जुड़े हुए हैं इस प्रोजेक्ट से उनको खाली एयर ड्रॉप मिले, ठीक है। ये एक चीज़ इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़ ये है कि इन्होंने बोला था कि usde को थोड़ा फोकस करने वाले हैं गैस टोकन के लिए और एसेट, कोर एसेट बनाने के लिए, ठीक है। तो उस पर बहुत सारी बातें चल रही हैं। Live June twenty six I will be restaking my ENA as I am expecting these to be the top airdrops. अच्छा, कौन से एयर ड्रॉप की बात हो रही है? जो लोग ENA को स्टेक कर रहे हैं ना, ENA की रिसेंटली पार्टनरशिप हुई थी सिम्बायोटिक और लेयर जीरो के साथ। सिम्बायोटिक एक प्रोटोकॉल है जो कि यहीं पर यील्ड वगैरह पे काम करता है। तो सिम्बायोटिक नया है और इस-, इसमें यूजर्स की काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ है। इसमें पैराडाइम ने जो है फाइव पॉइंट एट मिलियन डॉलर्स का सीड फंड भी मिला है इसको, इसने रेज किया है। तो मैसिव, अ, एयर ड्रॉप आने वाला है अर्ली एडेप्टर्स के लिए, और ये उन लोगों को मिलेगा जिन्होंने ENA जो है अपना स्टेक किया होगा। तो ENA स्टेक करने से उनको इसका एयर ड्रॉप मिलने वाला है, और अगर ये एयर ड्रॉप बड़ा होता है तो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा फायदा होगा। सिम्बायोटिक में एक्टिवली जो सिक्योर कर ली है टीवीएल वो दो सौ पैंतालीस मिलियन है, और इसका एयर ड्रॉप मिलेगा ENA स्टेक करने वालों को। तो जिन्होंने भी ENA अपने स्टेक किए होंगे उनको इसका फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। इस तरीके से फ़ायदा मिलता है। और कहीं ना कहीं जब ये सीज़न होगा ना ENA पे एयर ड्रॉप सीज़न, तो ENA की वैल्यू, अ, उठेगी, ऑटोमेटिकली उठेगी, और इसके साथ साथ तब भी उठेगी जब usde की यूटिलिटी बढ़ेगी। आपको पता होगा कि बायबिट ने इथेरियम, सॉरी Ethena के जो टोकन है, जो U S D T, U S D E है, उसको यहाँ पर लागू कर दिया, ओपन कर दिया वहाँ पर, ठीक है। तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो इंपॉर्टेंट है। अब मुझे नहीं लगता ये प्रोजेक्ट डेड होने के लिए है ना, अभी फ़िलहाल के लिए आपको ऐसा लग रहा हो कि ये डेड है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। अभी मोर एंड मोर पार्टनरशिप जो है इसकी आने वाली है, ठीक है। और यहाँ पर usde इंटीग्रेशन आने वाला है, मोर, अ, इम्पॉर्टेंट जो है वो आने वाला है। तो वो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो usde इंटीग्रेशन है वो है यहाँ पर बिटगेट का। तो देखो ये भी एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो अभी रिसेंटली आई है जून बीस को कि usde as margin collateral for coin M margin perps and futures, zero fee spot trading on the usde USDT pair, usde in the earn section, ठीक है। पच्चीस मिलियन यूजर्स हैं बिटगेट के, और वो बिटगेट जो है अब अपने पे usde लागू कर रहा है। धीरे धीरे जो है Ethena की जो रीच है वो बढ़ रही है। तो कहीं ना कहीं हमें लगता है कि प्रोजेक्ट सॉलिड है, प्रोजेक्ट इंक्रीज करेगा। टाइमिंग बस की देर है कि इथेरियम कब रैली अपनी स्टार्ट करता है, और स्टार्ट होती है इसकी रैली। अगर हम फंडिंग की बात करें तो नेगेटिव है, which is a good sign कि भाई लोग जो है शॉर्ट करने पे विश्वास रख रहे हैं। अब इंपॉर्टेंट क्या है, लोग जो शॉर्ट कर रहे हैं उनकी हालत कब टाइट हो जाएगी, जब ये ऊपर आ जाए पैंसठ सेंट्स के। जैसे ऊपर आएगा उनको अपनी शॉर्ट्स क्लोज करनी पड़ जाएगी और वो शॉर्ट जब क्लोज करेंगे तो और शॉर्ट स्क्वीज आ जाएगी और मिनिमम हमको 80 सेंट्स की 83 सेंट्स तक की रैली मिल ही जाएगी। ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको समझनी है। Thank you so much for watching this video. I hope आप लोग को वीडियो अच्छी लगी। Thank you, bye.